Hello guys, my name is Seema Lalwani. Today's topic is on basic factor of factor affecting business decision. As you know, हम बिजनेस का चैप्टर पढ़ रहे हैं। कल मैंने पर्पस और ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस कराया था, उससे पहले हमने नेचर्स, मीनिंग ऑफ बिजनेस समझा। तो हमने बिजनेस का बेस समझ लिया। अब हम ये समझेंगे आज के सेशन में कि अगर एक बिजनेसमैन बिजनेस स्टार्ट करता है तो ऐसे क्या फैक्टर्स हैं जो उसके अफेक्ट कर सकता है उस, वो उसके बिजनेस डिसीजन को। तो आज हम डिटेल में पढ़ेंगे कि अगर आपको बिजनेस स्टार्ट करना है, ऑब्वियस बात है अगर मैंने सोचा मैं आज बिजनेस स्टार्ट करना चाहती हूँ तो क्या मैं स्टार्ट करूँगी? नहीं ना, मैं कुछ फैक्टर्स को ध्यान में रख के कि जो मेरा बिजनेस डिसीजन है वो फ्यूचर में जाके ऐसा तो नहीं मेरा बिजनेस लॉस में चला जाए। ऑब्वियस बात है ना, अगर मैं बिजनेस स्टार्ट करना चाहती हूँ तो मैं प्रॉफिट अर्न करना चाहूँगी, मार्केट को कैप्चर करना चाहूँगी। तो आज हम वो चीज़ देखेंगे कि क्या फैक्टर अफेक्ट कर सकते हैं मेरे बिजनेस डिसीजन को ताकि मुझे प्रॉफिट अर्न हो और मैं मार्केट भी कैप्चर इजीली कर पाऊँ। So let's discuss in detail starting a business, basic factor और फैक्टर अफेक्टिंग बिजनेस डिसीजन। मतलब अगर मुझे बिजनेस स्टार्ट करना हो तो क्या बेसिक फैक्टर्स होते हैं और ऐसे क्या फैक्टर अफेक्ट कर सकते हैं मेरे बिजनेस डिसीजन को। The first one is selection of line of business. ये पॉइंट क्या बोल रहा है? Based on the requirement in the market nature and types of business to be selected. क्या मार्केट का नेचर है एंड उस मार्केट के नेचर के हिसाब से मेरा बिजनेस के टाइप का सिलेक्शन होना चाहिए। Take an example, we are in 11th class now. अब 11th class में तो बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, कॉमर्स भी होता है, साइंस होता है, बायोलॉजी होता है, आर्ट्स होता है। तो सब फील्ड में तो हम एक्सपर्टाइज नहीं कर सकते ना, हमें एक फील्ड चूज करना होता है ना। वैसे ही बिजनेस में भी क्या होता है, हर तरह के बिजनेस होता है, एक नहीं होता। लेकिन आपको ये देखना होता है कि आप किस फील्ड में एक्सपर्टाइज हैं, क्या मेरे मार्केट की डिमांड है, क्या मेरे कस्टमर की नीड्स एंड वांट्स है, उस हिसाब से मुझे सिलेक्शन करना चाहिए बिजनेस को। टेक एन एग्जाम्पल, मैंने एक बिजनेस सोचा, क्या सोचा, एक रेस्टोरेंट ओपन करने का सोचा, साउथ इंडियन रेस्टोरेंट। ये क्या हुआ, मेरा selection of line of business. मैंने सेलेक्ट किया कि इस मार्केट में मुझे साउथ इंडियन रेस्टोरेंट ओपन करना है। लेकिन कुछ टाइम बाद मैंने ये नोटिस किया कि उस मार्केट में साउथ इंडियन रेस्टोरेंट की इतनी डिमांड ही नहीं है। वहां पे किस चीज की डिमांड है? नॉर्थ इंडियन फूड की, प्रॉपर थाली की। समझ में आया कि मैंने साउथ इंडियन रेस्टोरेंट ओपन किया, लेकिन वह जिस मार्केट में मैंने ओपन किया, जिस मार्केट को मैंने कैप्चर करने की कोशिश की, उस मार्केट में किसकी ज्यादा डिमांड थी?
नॉर्थ इंडियन फूड। सो इस एग्जाम्पल से क्या पता चला कि मेरा बिजनेस का जो डिसीजन था, जो फैक्टर फर्स्ट फैक्टर था selection of lines of business, वो मेरा फेल हो गया। सो दिस एग्जाम्पल शोज कि जो मेरा selection of lines of business होना चाहिए वो मार्केट को ध्यान में रख के, मेरे कस्टमर के नीड्स एंड वांट्स को देख के, उनकी डिमांड को देख के, एंड मेरे पास उसकी एक्सपर्टाइज है कि नहीं, नॉलेज है कि नहीं, ये सब चीज़ें ध्यान रख के फिर selection of line of business करना चाहिए। So the next one is size of the firm. Size of the firm क्या बोलता है कि मेरे पास जिस हिसाब से अमाउंट अवेलेबल हो एंड जिस हिसाब से मार्केट की डिमांड हो, उस हिसाब से मेरा फर्म की साइज होनी चाहिए कि मुझे पहले स्मॉल स्केल करना चाहिए या मीडियम करना चाहिए या लार्ज स्केल करना चाहिए। Next is choice of form of ownership. Form of ownership मतलब कि किस टाइप का हमारा ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए, किस टाइप की हमारी इंटरप्राइजेस होनी चाहिए। Take an example, sole proprietorship होनी चाहिए या पार्टनरशिप होना चाहिए या कंपनी होनी चाहिए, और भी तरह की बहुत एंटरप्राइजेस होती हैं, लेकिन वो किस पे डिपेंड करता है, based on the amount of capital required, legal formalities to be filled in, liabilities of the owner etcetera, the form of ownership is to be decided. अगर मुझे अकेले करना है, किसी का इंटरफेरेंस नहीं चाहिए एंड मेरे पास इतना मनी है, फाइनेंस है या मैं लोन ले सकती हूँ, तो मैं सोल प्रोप्राइटरशिप के लिए जाऊंगी। अगर मुझे मेरे टू थ्री फ्रेंड्स हैं, तीनों दो तीन लोग मिलके बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, then I will go to partnership. और अगर उससे ज़्यादा हैं एंड मुझे ज़्यादा अमाउंट की ज़रूरत है, ज़्यादा फाइनेंस की ज़रूरत है, तो I will go to company. तो जिस हिसाब से मेरा फर्म होगा, जिस हिसाब से मेरा ओनरशिप होगा, जिस हिसाब से मेरी इंटरप्राइजेस होगी, उस हिसाब से मेरा कैपिटल रिक्वायरमेंट का मैं देखूंगी, लीगल फॉर्मेलिटीज कैसी होंगी उस हिसाब से, क्योंकि हर एक इंटरप्राइजेस, हर एक ओनरशिप की अलग-अलग लीगल फॉर्मेलिटीज होती हैं और एक अलग-अलग लाइबिलिटीज होती हैं उस ओनरशिप में। Next is location of the business enterprises. This factor shows that based on the availability of raw material and infrastructure facility, location of the business to be selected. जहां मुझे इजीली अवेलेबल हो रॉ मटेरियल, जहां मुझे पास में रॉ मटेरियल मिले, जहां मुझे इंफ्रास्ट्रक्चर की फैसिलिटी मिले, उसके पास मुझे बिजनेस को सेलेक्ट करना चाहिए। ऐसा नहीं मैं नॉर्थ साइड बैठी हूँ और मेरा रॉ मटेरियल आ रहा है साउथ साइड, ऐसे में क्या होगा, मेरा प्रोडक्शन महंगा पड़ जाएगा मुझे एंड ऑटोमेटिकली मुझे जो मेरा प्रोडक्ट है वो महंगा बेचना पड़ेगा। या अगर मैं महंगा ना बेचूं तो मैं लॉस में जाऊंगी। क्यों? क्योंकि मैं रॉ मटेरियल का आना जाने का मेरा खर्चा बढ़ रहा है। Next is finance arrangement. Finance arrangement क्या है कि requirement of capital and its sources must be decided before starting your business.
ये एक मेन फैक्टर है या मैं कहूँ इम्पोर्टेंट फैक्टर है कि मेरे पास कैपिटल कहाँ से आएगा, क्या मेरे पास इतनी सेविंग्स हैं कि मैं अपना बिजनेस चला लूँगी। क्योंकि ऑब्वियस बात है बिजनेस के स्टार्टिंग में तो मैं ये नहीं सोच सकती कि मैंने आज इतना लगाया मुझे उसका डबल मिल गया। नहीं, स्टार्टिंग में तो आपको ब्रेक इवन पॉइंट पे आ जाएंगे, बहुत बड़ी बात है। What does it mean, ना प्रॉफिट ना लॉस, लेकिन उसके बाद आपको पैसा तो लगाना होगा ना, इन्वेस्ट तो करना पड़ेगा, जब जाके तो आप बिजनेस कर पाओगे। सो, इस स्टेज पे एक बिजनेसमैन को ये सोचना चाहिए कि कैसे फाइनेंस का अरेंजमेंट होगा, कैसे कैपिटल आएगा, कितना रिक्वायरमेंट है मेरे कैपिटल की, कितना सोर्स मुझे पहले से ही सोचना पड़ेगा क्योंकि मुझे इतना पैसा लगाना है, या तो मैं किसी रिलेटिव से लूँ या मैं लोन लूँ। तो इस स्टेज पे एक बिजनेसमैन ये सोचे। Now let's do tax planning. Tax planning क्या बोलता है कि एक बिजनेसमैन अगर एक अच्छा कमाने लगता है तो अपने इनकम का एक पार्ट उसको गवर्नमेंट को देना पड़ता है। क्यों देना होता है गवर्नमेंट को? टेक एन एग्जाम्पल, आज रोड कौन बनाता है? गवर्नमेंट बनाती है। इंफ्रास्ट्रक्चर की फैसिलिटी कौन देता है? हमें गवर्नमेंट देती है। Government schools, government colleges, government hospital, ये किससे बन रहे हैं? हमारा जो प्रॉफिट का जो पार्ट जाता है, जो हम टैक्स पे करते हैं, उसके थ्रू जो हमारा पैसा जाता है उसके थ्रू वो बनता है। सो, एक बिजनेसमैन को अगर बिजनेस स्टार्ट करना है, कुछ डिसीजन लेना है, तो ये फैक्टर भी उसको सोच के चलना पड़ता है कि अगर मैं इतना टर्नओवर कर लेता हूँ, इतना प्रॉफिट अर्न कर लेता हूँ, तो मुझे कुछ पार्ट गवर्नमेंट को एज ए टैक्स पे करना पड़ेगा। Competent and committed workforce, what does it means कि बिजनेसमैन जब अपना बिजनेस डिसीजन ले तो ये भी फैक्टर ध्यान में रख के ले कि जब वो प्लानिंग करें तो वो एम्प्लॉयज़ का भी बहुत ध्यान रख कर करें कि कैसा उसको सिलेक्शन करना है, कैसे अपने एम्प्लॉय को ट्रेनिंग देना है एंड टाइम टू टाइम उसको मोटिवेट करना है, अप्रिशिएट करना है। Because बिना वर्कर्स के वो अकेला तो नहीं कर सकता एंड वो वर्कर कॉम्पिटेंट हो, कमिटेड हो अपने काम को लेकर, या कह सकते हैं right person at the right place at the right job. ये सब चीज़ों को भी ध्यान में रख के करें। अब छोटा सा एक रिवीजन कर लें। नॉर्मली रटना नहीं है, एक कॉन्सेप्ट क्लियर करना है कि एक बिजनेसमैन को जब डिसीजन लेना हो बिजनेस स्टार्ट करने के लिए तो क्या-क्या होना चाहिए। सबसे पहले तो उसको ये देखना चाहिए कि उसका किस में स्पेशलाइज्ड है, किस में वो ज़्यादा अच्छा काम कर सकता है, वो वो चूज़ करें। फिर वो ये देखें कि जिस मार्केट में वो देख रहा है वहाँ पे उस मार्केट में उस प्रोडक्ट की डिमांड है कि नहीं है। फिर वो फाइनेंस देखें एंड उस फाइनेंस के हिसाब से अपना साइज़ देखें कि किस साइज़ का वो फर्म बना सकता है, स्मॉल, लार्ज, मीडियम। एंड वो ये भी देखें कि टैक्स प्लानिंग जिस हिसाब से ओनरशिप होगी, सोल प्रोप्राइटरशिप होगी तो उस हिसाब से उसको टैक्स पे करना पड़ेगा।
अगर कंपनी है तो उस हिसाब से टैक्स पे करना पड़ेगा। तो वो सब चीज़ें देखें एंड साइड बाय साइड वो ये भी देखें कि किस टाइप के उसको एम्प्लॉयज़ चाहिए एंड उस टाइप के वो सेलेक्ट करें एंड उनको ट्रेन करें एंड मोटिवेट करें। So before going, please do like, share and subscribe my channel and please press the bell notification. Thank you guys, thank you so much for watching my video.